हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप जो है अपने Micromax I N Note one Android mobile phone में आप notification vibration setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये सेटिंग इनेबल करने के बाद जो है किस तरीके से काम करती है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा। एक्सेसिबिलिटी पे आपको सिलेक्ट करना है। अब इसके बाद एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है वाइब्रेशन एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ का ये वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन वाइब्रेशन का ये सेकंड ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब ये सेटिंग आपकी पहले से ऑफ रहेगी, ठीक है। आपको इसे जो है ऑन के ऊपर सिलेक्ट करना है। ऑन के सर्कल में जो है ये ब्लू टिक लग जाएगा। अब ये जो है notification vibration setting enable हो चुकी है। अब ये काम कैसे करती है मैं आपको बताता हूँ। जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी नोटिफिकेशन रिसीव होगा तो आपका फ़ोन जो है नोटिफिकेशन रिसीव होने के साथ साथ वाइब्रेश वाइब्रेट भी करेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है। अब ये सेटिंग मैं आपको जो है इसका एक तरीका और बता देता हूँ। इस सेटिंग को आपको अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से ढूंढने का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर आकर फिर से अपना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करने के बाद आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन नज़र आएगा। सर्च सेटिंग आपको सेलेक्ट करना है। अब ये सर्च बार में आपको यहाँ पर जो है आप notification vibration आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। notification vibration, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है वाइब्रेशन भी यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं। तो ये हमने देखिए नोटिफिकेशन वाइब्रेशन यहाँ पे टाइप कर दिया, तो नीचे की साइड में ऑप्शन शो हो गया नोटिफिकेशन वाइब्रेशन का, ठीक है। जैसे ही ऑप्शन शो होगा तो आपको ये इसे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करेंगे तो आपका फ़ोन जो है आपको डायरेक्टली नोटिफिकेशन वाइब्रेशन की सेटिंग में लेके आ जाएगा। जैसे मेरा फ़ोन ये मुझे डायरेक्टली यहाँ तक लेके आ गया है, ठीक है। तो ये मैंने आपको दूसरा तरीका बताया इस सेटिंग को आपके मोबाइल फ़ोन में ढूंढने का।